नमस्य बच्चों कैसे आप लोग बच्चों आज की वीडियो में हम ग्रेड 7 का PT1 का रिविजन पेपर सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले हमें क्या करना है ध्यान पूर्बग जो ये गद्यां से ने पैसे दिया है इसे पढ़ना है उसका जो आंसर है उसको विकल्प में आप्शन किवन है उसे चुनकर करें टॉप्शन सेलेक्ट करना है तो सबसे पहले हम पैराग्राफ रीट करते हैं कि पैराग्र सदाचार शब्द सद और आचार से मिलकर बना है जिसका अर्थ है अच्छा ब्यवहार सदाचार व्यक्ति को सच चरित्र बनाता है जीवन में सदाचार का बहुत पहत्व है सदाचार के अंतरगत जिन गुड़ों की अपेक्छा की जाती है वे हैं सत्य बोलना, अहिंसा के मार्ग पर चलना, दूसरों की सहायता करना, निह स्वार्थ भावना को अपनाना, सादा जीवन बिताना, उच्च विचार रखना, बढ़ों का आदर करना, आदि इन गुड़ो को अपना कर हमारा जीवन सदाचार पूर्ण हो सकता है, सदाचारी बनने के लिए मनुष्य को शिक्षा, सत्संगती और अनुशाशन की बहुत अवशकता होती है, वैसे अशिक्षित विक्ति भी सत्संगती और अनुभवों के आधर पर सदाचारी देखे गए हैं, शिक्षा के बिना अधूरा रह जाता है, शिक्षा और सत्संगती का सयोग दिख्ति को सदाचारी मनाता है, तो यह हमने पैरक्राफ पढ़ा, आब इससे संबंदित जो प्रश्ण उत्तर हैं, उसे देखते हैं हमें, हमें पैसेट से यह आंसर देना है, सदाचार शब्द का क्या अर्थ है, तो हमने क्या पढ़ा था, सदाचार का मीनिंग है अच्छा बयोहार, याने की अपना बिहेवियर, गुड बिहेवियर, सदाचारी बनने के लिए मनेश्य को किन चीजों की आवशक्ता होती है, शिक्षा, सत्संगती के सयोग की, फिर सदाचार के अंतरगत क किन गुडों की अपिक्षा की जाती है, हमने अभी इतने सारे गुड पढ़े ना, सत्य बोलना, अहिंसा के मार्क पर चलना, दूसरों की सहायता करना, नहिस्वार्त भावना को अपनाना आ दी, तो ये correct option था, फिर इसके बाद है, बुद्धी का विकास किसके बिना अधू पुरा है, तो correct option है, सिक्षा के बिना, फिर next है, उपर युगत गद्यांस का शीर्शक लिखेने, ताइटल, तो इसका सही option है, सदाचार का महत्व, फिर दूसरा प्रेशन है, कु उपसर्ग से बना शब्द है, कु उपसर्ग, उपसर्ग हमेशा कोई भी वर्ड के पहले ए होता है, तो इहां पर उपसर्ग लगाना है कु से कुमार्ग, फिर स्वा उपसर्ग से बना हुआ शब्द स्वादेश, फिर नी उपसर्ग से बना हुआ शब्द नी कुझ, प्रगती सब्द के में उचित उपसर्ग क्या है, प्रा, यहां पर प्रगती में प्रा एक correct उपस प्रत्य जो होता है वो पीछे लगता है लास्ट में आप्शन के तो यहाँ पे ता है मानव ता यह करेक्ट आप्शन है फिर इसके बाद है आओ प्रत्य से बना हुआ शब्द तो आओ से बना हुआ शब्द क्या होगा कटाओ इसके बाद है इसके बाद हमें नेक्सट उसमें आई प्रत्य से बना हुआ शब्द तो क्या होगा लडाई यहाँ पैं प्रत्य मतलाब लास्ट में वो साउंड आना चाहिए फिर है तहलना शब्द में उचित प्रत्य क्या है ना यहने कि ना फिर नेक्स्ट उपयोग शब्द में उचित उपसर्ग एवन मूल शब्द मतला मेन वर्ड भी क्या है और जिसके साथ में उपसर्ग लगा है पहले तो यहां पे उप जो है यह पहले उपसर्ग होगा और योग जो है मेन वर्ड है तो मेन शब्द है इला और बर्फ है प्रत्याई फिर प्रेड़ना ने पत्र लिखा इसमें अब हम क्या है नेमलिखित वाक्यों में कारक चिन हमें कारक शब्द हमें पढ़े है ना कारक पहचानना है उसके भेद एवं विकल्पों में मतलब जो ऑप्शन से उसे हमें ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से तो ये करता क्या है प्रेड़ना और ने क्या उसने विवक्ति लगी है फिर रहीम गेंद से खेलता है तो ये से क्या होगा करण कारक तो से में दो आते हैं कारक एक करता ने कर्म को करण से अगर करण कारक आएगा तो ये प्लस, विद के लिए, बाई के लिए, समप्रदान के लिए, अपादान से, और अपादान जो कारक होगा, याद रखना, वो separation के लिए होगा, यह जो से आएगा, वो separation के लिए, अपादान कारक, तो यहाँ पे गेंद से खिलता है, विद द बॉल, यानि कि, अपादान कारक, तो यहाँ पे जो होगा यह गेन से खिलता है करण कारक होगा क्योंकि with the ball है फिर नेक्स्ट है आसमान से बूंदें गिरी अब देखें यहाँ पे से जो यहाँ पे यूज हुआ है सेपरेशन हो रहा है स्काई से जो ड्रॉप गिर रही है ना सेपरेट हो रही है इसलिए आसमा पर गाड़ी खड़ी है तो यहाँ पे क्या होगा सड़क पर जो है अधिकरन कारक आप कारक की विभक्तियां सारी याद कर लेंगे तो आपने आप बन जाएगा में पर को यह सब जो होगा अधिकरन कारक होता है फिर नेक्स्ट है मा बच्चे को सुला रही है तो यह कौन सा कारक है कर्म कारक क्योंकि मां जो है करता है और क्रिया है सुला रहा और ऑब्जेक्ट क्या है बच्चा तो बच्चे की उपर इफेक्ट पढ़ता है इसलिए कर्म कारक है मां बच्चे को सुला रही है तो बच्चे को कर्म कारक है फिर next नेमलिखित प्रश्णों के उत्तर एक वाक्य में लिखिया में one sentence में answer देना है यूग की नई मूर्ती रचना का क्या अर्थ है उत्तर यूग की नई मूर्ती रचना का अर्थ है यूग का नया निर्माड मतलब एक नए एरा का नए यूग का new creation नया creativity होना इसका एक नए यूग की रचना यानि यूग का निर्माड होना फिर कविता इतने उचे उठो के अनुसार जीवन का निरंतर सत्य क्या है तो उत्तर है जीवन का निरंतर सत्य गती है मतलब आगे बढ़ते जाना है हमें निरंतर continuity होना चाहिए उसमें आगे बढ़ना है ने उसकी गती movement परदेशी ने शिशुपाल का दरवजा क्यों खटखटाया उत्तर परदेशी को रात बिताने के लिए जगे चाहिए थी इसलिए उन्होंने शिशुपाल का दरवजा खटखटाया फिर नेक्स शिशुपाल ने समराट को दंड क्यों दिया उत्तर शिशुपाल ने समराट को दंड दिया क्योंकि समराट ने सरकारी कर्मचारी यानि जो सरकारी कर्मचारी पहरेदार था उसकी हत्या कर दी थी फिर नेक्स जो है अभी हमने वन वर्ड में आंसर दिया आप क्या करना है थोड़ा एक से दो लाइन में लिखना है यहने कि 20 से 25 शब्दों में काविता इतने उचे उठो कि अनुसार समाज में परिवर्तन कैसे आएगा तो उधर है समाज में परिवर्तन नई विचार धारा से आएगा प्रगती शील विचारों वाले युवाओं के प्रयासों से धर्ती स्वर्ग के समान सुन्दर हो जाएगी यानि प्रगती शील जो प्रोग्रेसिव थौट से उससे और युवा यानि जो यंगस्टर से उनके प्रयास से अमारे धर्ती स्वर्ग के की तरह सुन्दर हो जाएगी फिर नेक्स क्येशन है कविता इतने उचे उठो का भाव क्या है यानि और इसका क्या में मोटिव है संदेश है तो इसका उत्तर है कविता इतने उचे उठो पुरानी तथा मानो विरोधी परमपराओं को तोड़ कर प्रगती शील विचारों को अपनाने की प्रेणना देती है यह कविता समाज में नई चेतना लाने का प्रयास करती है तो क्या महें मुख्यो देश या मुख्य भाव इस कविता का कि हमें कविता इतने उचे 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 पुरानी जो हमारे मानों के विरोधी परमपराएं हैं रिचुल से हैं वो सब जो हमें अरे देश को आगे बढ़ने से रोकती हुने हमें तोड़ना है और प्रगती शील आगे बढ़ने वाले विचारों को अपनाने की प्रिणना देती है कविता और ये कविता समाज में एक नई चेतना है नई क्रांती लाने का प्रयास करती है इसके बाद है, हमारा next question है ज्वालाओं से जलते जग में मले पवन की तेरह बनने का क्या ताद पर है? मले इक पर्वत है, मले पवन जहां से छू करके हवा आती है, ठंडी ठंडी और ज्वाला मतला fire, आग चो निकलती है तो उसकी तेरह बनने का क्या ताद पर है? को दूर करती है तपन यानि अपनी हीट यानि गर्मी को दूर करती है शीतल मिन्स ठंडी कुल्ड मन्द मतलब एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट पवन मिन्स एर वैसे ही प्रगती शील नवीन विचारधारा पुरानी वा अहितकारी परमपराईने जो की हामफुल परमपराई रिती रिवाज पुराने उनसे जुलस्ते समाज को मुक्त कर शीतलता प्रदान करती है जो अलाओं से जलते जग में मले पवन की तरह बहने का ताथपर यही है तो क्या है इसका ताथपर आप दो तरह से लिख सकते हैं या की फिर ये वाला जो पोर्शन है इसको आप पहले भी लिख सकते हैं कि जो अलाओं से जलते जग में मले पवन की तरह बहने का ताथपर यह है आपन को दूर करती है वैसे ही प्रगती शीलनबील विचारधारा पुराने वाई अहितकारी परंपराओं से जो लस्ते समाज को मुक्त कर शीतलता प्रदान करती है यहां तक आप लिख सकते हैं आप इसको चाहे तो यहां स्टाटिंग में लिखें या फिर एंड में फिर नेक्स क्विश्चन है समराट ने शिशुपाल को राज्य का न्याय मंत्री क्यों बनाया तो क्या है इसका उत्तर शिशुपाल ने समराट से कहा था कि अवसर मिले तो दिखा दूँगा कि न्याय क्या होता है समराट ने शिशुपाल को न्याय मंत्री बना कर उसकी कही बात को साबित करने का उसर दिया तो क्यों बनाया समराट असोक ने शिशुपाल को समराट असोक ने इसलिए न्याय मंत्री बनाया क्योंकि शुशुपाल ने समराट से कहा था जब वो उसकी घर में रात में ठहरने के लिए गया था कि आवसर मिले तो मैं दिखा दूँगा अगर मुझे कोई चांस मिलता है तो मैं दिखा दूँगा कि सही जज्जमेंट क्या होता है जस्टिस क्या होती है न्याए क्या होता है समराट ने शुशुपाल को न्याए मंतरी बना कर उसको यही मौका दिया यानि यही आवसर या चांस दिया फिर इसकी बाद है अभी समवाद लेखने इसमें इसको आप अपने अकॉर्डिंग कुछ भी लिख सकते डॉक्टर और मरीज के मदे 40-50 शब्दों में समवाद लिखिए या फिर बैडमिंटन खेल के विशे में दो खिलाणियों के मदे 40-50 शब्दों में समवाद लिखिए तो देखे यहाँ पे जैसे डॉक्टर और मरीज यानि रोगी मरीज की प्लेस में कोई रोगी का रोगी भी आज़ तो question में डॉक्टर और मरीज या डॉक्टर और रोगी के भी समवाद लिखना है तो चलिए देखते हैं हाँ बहुत यह simple way में आप अपने according लिख सकते हैं जिसे अच्छे से हिंदी नहीं आती है नहीं तो भाषा शैली अगर ज्यादा difficult हो जाएगी तो फिर बच्चों को लिखने में दिक्कत होगी तो मैंने एक छोटा सा प्रयास किया इसे समझने के कुशिश कीजिए रोगी बोलता है सबसे पहले sir क्या मैं अंदर आ सकता हूँ या आ सकती हूँ जैसे कि हम बोलते हैं may I come in sir जैसे cabin में अंदर जाने के पहले वैसे रोगी पूछता है फिर डॉक्टर कहते है जी यस आ जाएए please come in रोगी बोलता है नमस्ते डॉक्टर साहब फिर डॉक्टर बोलता है नमस्ते बताईए यहाँ नमस्ते बताईए मैं आपको क्या तकलीफ है तो रोगी कहता है कि डॉक्टर साहब मुझे कल रात से जुकाम और बुखार हो रखा है तो यहाँ पे डॉक्टर बोलते हैं फिर पूछते हैं कि आपको cold तो नहीं हो रहा है याने कि ठंड तो नहीं लग रही है रोगी बोलता है जी डॉक्टर साहब ठंड भी लग रही है फिर इसके बाद है डॉक्टर बोलते हैं घबराने की कोई बात नहीं है मैंने दवाईयां लिख दी है दो से तीन दिनों में ठीक हो जाएगा आप दवाईयां समय पर लेते रहेगा फिर रोगी बोलता है जी डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत धन्यवाद आप इस तरह से समवाद लिख सकते हैं जैसे कि पहले आप एक पर में फिर से आपको पढ़के बता देती हूँ कि जैसे डॉक्टर और रोगी की बीच में कोई मतलब एक सिंपल से आपको कोल्ड और फीवर है तो आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर से किस तरह से टॉकिंग करेंगे तो रोगी बोलता है सर किया मैं आपको अंदर आ सकता हूँ या आ सकती हूँ गरल है तो आ सकती हूँ और बॉय है तो आ सकता हूँ लिखना है फिर डॉक्टर बोलता है जी येस आ जाएए फिर रोगी बोलता है नमस्ते डॉक्टर साहब डॉक्टर बोलते है नमस्ते रोगी बोलता है कि जी डॉक्टर साहब ठंड भी लग रही है यस डॉक्टर साहब मुझे शिवरिंग हो रही है और cold भी feel हो रहा है फिर डॉक्टर बोलता है घबराने की कोई बात नहीं है मैंने दवाईयां लिख दी है medicine लिख दिया है prescription में दो से तीन दिनों में ठीक हो जाएगा और आप दवाईयां जो है on time याने समय पर लेते रहिएगा फिर रोगी लास्ट में डॉक्टर को बोलता ह जी डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत धन्यवाद सार डायलोक राइटिंग था इस तरह से आप लिख सकते हैं